हेलो स्टूडेंट्स, ये आपकी नेक्स्ट क्लास है किसकी, periodic table की। लास्ट क्लास में हमने जो बात की थी, किसकी बात की थी, हमने लोथर मेयर कर्व की बात की थी। सेकंड हमने मेंडलीव के बारे में पढ़ा था और कुछ बातें हमने modern periodic table के बारे में पढ़ ली थी। I think जो हमने क्लास ली है, दो क्लास यूट्यूब पे हमने ले ली है ऑलरेडी, वो आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी और आपने उसके बारे में अच्छे से पढ़ भी लिया होगा। और भी कोई डाउट हो तो आप हमें यूट्यूब पे कमेंट करके बताएं, और यूट्यूब पे जो Telegram का चैनल दिया हुआ है उसमें कोई डाउट होता है आपका तो उसमें हमें क्या करें, मैसेज करें, ताकि हमें पता चले कि आप हमसे जुड़े हुए हो और आपको इस टॉपिक में ये डाउट चल रहा है। ठीक है, बात करता हूं मैं आज के टॉपिक की। तो आज के टॉपिक की ओर बढ़ने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि आज का सेशन इतना इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि इसके अंदर हम पढ़ेंगे कि कौन सा एलिमेंट को हम कैसे याद रख सकते हैं और आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर क्या होता है, किसका, अप, मतलब अप टू हंड्रेड एलिमेंट का। और, और क्या पढ़ेंगे हम, modern periodic table की एडवा-, मतलब कुछ एडवांटेज पढ़ेंगे और साथ में हम क्या पढ़ेंगे, उसकी कुछ कमियां भी हम पढ़ेंगे। तो करते हैं हम आज का सेशन स्टार्ट, जो कि है कौन सा टॉपिक देखते हैं। टॉपिक है आपका पहला टॉपिक है mnemonics, advantage and drawbacks periodic table and IUPAC nomenclature, किसका, अप टू हंड्रेड का, हंड्रेड एलिमेंट के ऊपर वाले की बात करेंगे। ठीक है, तो पहला हमारे पास क्या है, न्यूमोनिक्स फॉर periodic table. मतलब न्यूमोनिक्स क्या होता है हिंदी बोलूं तो ट्रिक्स, शॉर्ट ट्रिक्स, जिससे हम क्या करेंगे, periodic table को याद कर सकते हैं eazily. पहला जो आ रहा है वो देखो क्या है, इसके अंदर एक्सप्लेनेशन दे देता हूं क्या होता है। द ग्रीक वर्ड, मतलब जो न्यूमोनिक्स है वो क्या है, ग्रीक वर्ड है। जो कौन सा ग्रीक वर्ड है, mnemonic, which mean of memory, मतलब किसी भी चीज को याद रखना, उसको हम क्या बोलते हैं, न्यूमोनिक बोलते हैं, कि शॉर्ट तरीके से कैसे याद रख सकते हैं। और रिलेटिंग टू मेमोरी, मतलब हमें अपनी याददाश्त से उसको कैसे जोड़ सकते हैं। जैसे कि मा-, मान लो मेरा नाम क्या है, अशोक है, तो किसी को मान लो मेरा नाम याद रहेगा तो नहीं रहता तो क्या करेंगे, स्टार्ट ए से याद रहेगा। ठीक है, मतलब कोई चीज है, मान लो कोई इक्वेशन आपको याद नहीं होती तो आपने कोई ट्रिक बना दी, जैसे कि कोई भी चीज जिसको हम शॉर्ट तरीके से याद रख सकते हैं उसको क्या बोलते हैं, हम न्यूमोनिक्स बोलते हैं। आगे देखें, source of the English word mnemonic, बात एक ही चीज है। चलते हैं आगे। It means memory something into short form of for long time, मतलब लंबे समय तक किसी चीज को छोटे से रूप में याद रखना क्या कहलाता है, न्यूमोनिक कहलाता है। I think आपको पूरी बात समझ में आ गई होगी। बात करता हूं नेक्स्ट, स्टार्ट करते हैं। हमने क्या करना है, एस ब्लॉक के एलिमेंट के पहले क्या पढ़ेंगे हम, न्यूमोनिक्स पढ़ेंगे। देखो क्या है, एस ब्लॉक के फर्स्ट एलिमेंट कौन सा आता है? ट्रिक क्या है? देखो ये ट्रिक लिखी हुई है। ट्रिक क्या है? हेलिना की रब से फरियाद। क्या है ट्रिक? हेलिना की रब से फरियाद। मान लो ये कोई लड़की है, ये लड़की है, इसका नाम क्या है? हेलिना। ये यहां पे क्या है? मान लो भगवान है, या हम दूसरा बोले रब है मान लो। ये क्या कर रही है? उससे प्रार्थना कर रही है, प्रे कर रही है। तो क्या हो गया इसकी शॉर्ट ट्रिक? हेलिना की रब से फरियाद। कुछ मांग रही है ये हेलिना। देखो यहां जो हे है, हे मतलब क्या होता है? हाइड्रोजन, हे, ठीक है। दूसरा क्या है इसके अंदर? ली। ली मतलब क्या होता है? लिथियम। ना मतलब क्या है? सोडियम। तो मतलब पूरा नाम क्या हो गया? हेलिना। के मतलब क्या होता है? की। आरबी मतलब क्या हो गया? रब। सी एस से मतलब से, और एफ आर मतलब क्या होगी? फरियाद। मतलब क्या हो गया ट्रिक आपकी? हेलिना की रब से फरियाद। हे मतलब हाइड्रोजन को, ली मतलब लिथियम को, ना मतलब सोडियम को, के मतलब की मतलब पोटेशियम को, आरबी मतलब रब को, मतलब रब मतलब किसको? रुबिडियम को, से मतलब सीजियम को, और एफ आर मतलब फरियाद मतलब फ्रेंसियम को रिप्रेजेंट करता है। तो ये ट्रिक है जिससे आप क्या करोगे, एस ब्लॉक के फर्स्ट ग्रुप को आप याद कर सकते हो। वैसे ही दूसरे पे आते हैं। दूसरे पे क्या ट्रिक है देखो, दूसरी ट्रिक किसकी है? सेकंड ग्रुप की। ग्रुप टू है। ट्रिक क्या है? बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी। क्या है ट्रिक? बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी। तो देखो यहां गलत लिखा हुआ है ना, ये गलत लिखा हुआ है। क्या है यहां पे मैं लिख देता हूं, beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium और रेडियम, ये लिखा हुआ है। तो ये मान लो कोई बेटा है, ये क्या है? बेटा है। ये क्या मांग रहा है अपने पिताजी से? ये अपने पिताजी से काम क्या मांग रहा है? बेटा मांगे, क्या मांग रहा है? ये तो कार है और एक स्कूटर और है, ये स्कूटर भी है, क्या है? स्कूटर है। तो ये अपने पापा से क्या मांग रहा है? कार और स्कूटर मांग रहा है। और पिताजी जो है वो क्या करेंगे? इनको राजी राजी क्या करेंगे? राजी हो रहे हैं कि हाँ मेरा बेटा क्या करेगा, स्कूटर और कार चलाने के लिए लायक हो गया है। ठीक है, तो देखो इधर, बेटा मतलब बेरिलियम, मांगे मतलब क्या हो गया? मैग्नीशियम, कार मतलब कैल्शियम, स्कूटर बोले तो स्ट्रोंशियम, एंड बाप बोले तो क्या हो गया? बेरियम, और राज़ी बोले तो रेडियम। ये एलिमेंट की ट्रिक है जिससे हम क्या करेंगे, इनको आसानी से याद रख सकते हैं। तो क्या हो गया, एक बेटा है अपने पिताजी से क्या मांग रहा है, कार और स्कूटर दोनों चीज मांग रहा है। तो क्या हो गया अपने पास, बेटा मांगे कार स्कूटर और पिताजी जो है उसके क्या करें, खुश हो रहे हैं उसको देख के कि वाह मेरा बेटा अभी से ही क्या हो रहा है, जल्दी से जल्दी चलाने की सीख रहा है, कोई कोशिश करने की कोशिश करेगा ना। चले आगे नेक्स्ट, तीसरा कौन सा है? तीसरा है अपने पास, ये किसका है, ग्रुप नंबर थर्टीन का। क्या है, बैंगन आलू गाजर इन थैला। क्या ट्रिक है, बैंगन आलू गाजर इन थैला। ये देखो ये थैला है, ठीक है, ये थैला है। इस थैले में क्या किया, मार्केट में सब्जी लेने गए तो सब्जी क्या मिली अपने को, बैंगन भी ले लिया हमने, आलू भी ले लिया, गाजर भी ले लिया। अब इन सबको उठाए कहां रख देंगे हम, थैले के अंदर डाल देंगे। तो ये क्या हो गया अपने ग्रुप नंबर थर्टीन की ट्रिक। बैंगन बोले तो क्या हो गया, बोरोन, आलू बोले तो एल्यूमिनियम, गाजर बोले तो गैलियम, और इन बोले तो इंडियम, और थैला मतलब थैलियम। तो ट्रिक क्या हो गई हमारी, बैंगन आलू गाजर इन थैला। ये थैला आपको दिख रहा है, इसमें क्या करें, हम बाजार गए, बाजार जाने पर हमने क्या क्या लिया, बैंगन ले लिया, आलू ले लिया, गाजर ले लिया, और किसमें डाल दिया, थैले में उसको डाल दिया। चले नेक्स्ट ग्रुप नंबर फोर्टीन की बात करते हैं। ग्रुप नंबर फोर्टीन की रामायण आप सबने सुनी होगी और देखी भी होगी। तो रामायण के बारे में क्या होता है कि भगवान श्री राम के सामने सीता जी क्या करें, क्या बोल रहे हैं, कहे सीता जी सुनो प्रभु। मतलब सीता माता किसको बोल रही है, प्रभु श्री राम को बोल रही है कि मेरी बात सुनो। क्या बात सुने, अब बात तो उनकी है, अपने को क्या पता क्या बात बोलेंगे, लेकिन अपने को क्या याद रखना है कि कहे सीता जी सुनो प्रभु। मान लो ये सीता जी हैं और ये क्या है, भगवान श्री राम है, इनको कुछ बोल रहे हो, क्या बोल रहे हैं, कहे सीता जी सुनो प्रभु। तो कहे मतलब क्या होता है, कार्बन। सीता बोले तो सिलिकॉन, जी बोले तो जर्मेनियम, सुनो बोले तो टिन, और प्रभु बोले तो लेड। ये ट्रिक आपकी ग्रुप नंबर फोर्टीन की है। क्या है ट्रिक, कहे सीता जी सुनो प्रभु। चलते हैं ग्रुप नंबर फिफ्टीन की ओर। ग्रुप नंबर फिफ्टीन क्या है, देखो क्या बोल रहा है ट्रिक, नेपाल, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया सब क्या है, भिखारी हैं। क्या है, सारे के सारे भिखारी हैं। देखते हैं नेपाल, मान लो कि अपने पड़ोसी देश कौन सा है, नेपाल है। दूसरा कौन सा है, पाकिस्तान भी है, हमें पता है ये तो पहले भिखारी है, मुझे नहीं सबको पता है कि ये क्या है, भिखारी है। और तीसरा कौन सा है, मान लो ऑस्ट्रेलिया, मान लो ऐसी कोई कंडीशन आ जाए कि यहाँ पे अनाज खत्म हो जाए तो ये क्या करेंगे, दूसरे देशों से अनाज मांगेंगे, पाकिस्तान को छोड़कर, क्योंकि पाकिस्तान तो पहले से ही भिखारी है। तो क्या हो जाएगा, नेपाल, नेपाल, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया सब क्या है, भिखारी हैं, पैसे मांगते हैं। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे ट्रिक, नेपाल से बोलो नाइट्रोजन, पाकिस्तान से बोलो फास्फोरस, ऑस्ट्रेलिया से बोलो आर्सेनिक, एस बी से बोलो, सबसे बोलो एंटीमनी, और भिखारी से बोल दो बिस्मिथ। ठीक है, ये ट्रिक थी कौन सी, नेपाल, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया सब क्या है, भिखारी हैं। याद होने में, मतलब याद करने में इजी रहता है। आगे चले नेक्स्ट ग्रुप नंबर 16 में चलते हैं। ग्रुप 16 क्या है, ओल्ड स्टाइल से टीपो। आजकल के टीपने के क्या है, बहुत सारे तरीके आ गए। अभी कुछ दिनों पहले आपको याद होगा रीट का exam हुआ था, उस रीट के exam के अंदर एक क्या हुआ था, एक पॉपुलर हुआ था क्या, चप्पल, चप्पल में उसने चिप लगा के और टीपने के लिए क्या कर गया, अंदर चला गया था exam के अंदर, रीट के exam के अंदर की बात कर रहा हूं। तो वैसे क्या है, अपने को कैसे टीपना है, ओल्ड स्टाइल से, दूर से नजरों से टीपना है। मतलब मजाक कर रहा हूं, टीपना नहीं है, अपने को अपने क्या करना है, टॉपिक को स्ट्रेंथ करना है, टीपना नहीं। तो क्या हो गया, ओल्ड स्टाइल से टीपो। ये क्या है, कोई याद करने की ट्रिक है। ओल्ड स्टाइल से टीपो कैसे टीपते थे अपन, लिख के, कहीं लिख के, या फिर मान लो कहीं पे छिपा के पर्ची को ले जाके ऐसे निकाल के ऐसे टीपते थे चुपचाप। तो वो क्या है, ओल्ड स्टाइल से टीपो। ओल्ड बोले तो ऑक्सीजन, स्टाइल से बोले सल्फर, से बोले तो सेलेनियम, टी बोले तो क्या होता है टेलुरियम, और पो बोले तो पोलोनियम की बात करता है। ओल्ड स्टाइल से टीपो। चलें आगे नेक्स्ट ग्रुप नंबर 17। ग्रुप नंबर 17 क्या बोलता है, ये कोई मकान के अंदर आंटी जी रहते हैं, या मान लो लड़की रहती है, माना कि एक लड़की रहती है, या आंटी जी अभी नई नई शादी हुई है मान लो, ये अंदर क्या करते रहते हैं, कभी मान लो बाहर आए तो कभी किसी की क्या हो गई, इसमें नजर गिरी, तो क्या बोलेंगे, मान लो ये बार बार बाहर आती है तो क्या बोलते हैं, फिर, फिर बोले तो फ्लोरीन, कल बोले तो क्लोरीन, बाहर बोले तो ब्रोमीन, आई बोले तो आयोडीन, और आंटी बोले तो एसिटीन। मतलब ट्रिक क्या हो गई, फिर कल बाहर आई आंटी, मतलब रोज तो आती है, कल और आई थी। तो ये ट्रिक थी किसकी, ग्रुप नंबर 17 की। चलते हैं ग्रुप नंबर 18 की ओर। ग्रुप नंबर 18 क्या है, देखो, हीना, नीना और करीना जाएँगे कहां, रंग महल में।
ट्रिक क्या हो गई? हीना, नीना और करीना। मान लो हीना नाम की कोई लड़की है, नीना नाम की भी लड़की है, और तीसरी कौन सी है? करीना नाम की भी कोई लड़की है। कहां जाएंगे? ये एक रंग महल है, इसमें जाएंगे घूमने आज। तो ट्रिक क्या हो गई? हीना, नीना और करीना जाएंगे कहां? रंग महल में। तो रंग महल सब समझ गए होंगे। हीना क्या होता है? हीलियम। नीना बोले तो नियोन, और, और बोले तो ऑर्गन, करीना बोले तो क्रिप्टोन, जाएंगे बोले तो जिनोन, और रंग महल मतलब रेडॉन। ये क्या है? स-, अपना एटीन्थ ग्रुप है जिसको बोलते हैं हम इनर्ट गैसेस ग्रुप बोलते हैं। I think पहले एस ब्लॉक की पढ़ ली, अब कौन सा पढ़ लिया अपन ने? पी ब्लॉक के न्यूमोनिक्स पढ़ लिए हैं। याद आपको पहले से भी होंगे, कुछ चीजें मैं अपनी साइड से बता रहा हूं, ठीक है। चलें आगे की ओर, ग्रुप चलते हैं किसमें? Mnemonics of D block element. अब डी ब्लॉक जो एलिमेंट है इसमें सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा आता है? First transition series. आपको बाकी कुछ याद रहे या ना रहे, क्या याद रखना है? पहला वाला जो ट्रांजिशन सीरीज की जो सीरीज है वो आपको हमेशा याद रहनी चाहिए। देखो ट्रिक क्या है, ट्रिक देखो, ट्रिक क्या है इसकी, ध्यान रहे, ट्रिक याद होनी चाहिए। शक्ति विक्रम मैंने फिर कोला नहीं दिया कजिन को, ये ट्रिक है। क्या है ट्रिक? देखो ये है साहब कौन, ये है अपने पास विक्रम साहब हैं, ये विक्रम साहब हैं। ये कौन है? शक्ति साहब हैं। तो शक्ति विक्रम को क्या बोल रहा है कि मैंने कजिन को कोका कोला नहीं दिया। ठीक, चलें बढ़ते हैं आगे। देखो इसको, शक्ति, शक मतलब स्कैंडियम और स, इसको स बोल दिया, इसको बोल दिया कति, टी बोले तो टाइटेनियम। शक्ति विक्रम, वी बोले तो वेनेडियम और क्रम बोले तो क्रोमियम। एमन मैंने मैग्नीज, फिर आयरन, कोला, कोबाल्ट नहीं, निकल, दिया, दिया तो ऐसे ही है, कजिन, कॉपर, क, क मतलब कॉपर और जिन मतलब जिंक। तो क्या हो गया ट्रिक अपनी? शक्ति विक्रम मैंने, शक्ति विक्रम मैंने, शक्ति बोल रहा है विक्रम को, क्या बोल रहा है? शक्ति विक्रम मैंने कोला नहीं दिया कजिन को। ठीक है, ये आराम से याद करने की आपकी ट्रिक हो गई। चलते हैं नेक्स्ट सेकंड ट्रांजिशन सीरीज की ओर। सेकंड ट्रांजिशन सीरीज क्या बोलता है? देखो सेकंड ट्रांजिशन सीरीज, यारी जरा निभा मौत तक, यारी ज-, यारी जरा निभा मौत तक, मतलब जैसे आपने देखा होगा ना, वो शोले मूवी देखी होगी आपने, तो शोले में क्या होता है, वो गाना है ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे ना, वो अलग गाना है ना, वैसे ही तो हमें क्या करनी, दोस्ती ऐसे निभानी कैसे जहां तक कि मर जाए, मरते दम तक हमें क्या करनी, दोस्ती निभानी होती है, होनी चाहिए भी सही। तो क्या हो गया, यारी जरा निभा मौत तक, रुकावट राह में पड़े तो आगे कूद जाना।
क्या हो गई ट्रिक? यारी जरा निभा मौत तक, रुकावट राह पड़े तो आगे कूद जाना। इससे क्या हो गया अपनी ट्रिक? ये देखो वो शोले आ गया, देखो जय और वीरू। जय कौन सा है, वीरू कौन सा है, आप कमेंट करके बताएं मेरे को कि इस शोले मूवी के अंदर जय कौन सा था और वीरू कौन सा था। देखें यारी, यारी बोले तो ये ट्रिवियम, तो ऐसे क्या करना है आपको, जिरकोनियम, नायोबियम मतलब निभाना, मौत तक, रुकावट राह पड़े आगे कूद जाना। तो ये एलिमेंट्स की ट्रिक्स हैं जो आपको याद करनी है। वैसे नेक्स्ट देख लो आपके पास कौन सी है, थर्ड ट्रांजिशन सीरीज। आपको क्या करना है, केवल याद करना है एलिमेंट्स कौन सा कौन कौन सा होता है। ला हफ्ता वरना रे, ला हफ्ता वरना रे, और इधर पिटाई और होगी। मतलब पुरानी मूवी में देखे होंगे कि मतलब ऐसे क्या करते थे गुंडे, क्या करते थे ऐसे कॉलर ऊपर चढ़ा के ला हफ्ता दे, हफ्ता दे, हफ्ता दे, हफ्ता दे, ठीक है। वैसे क्या करना है अपने को, ट्रिक भी ऐसी बनाई है, कैसे, ला हफ्ता वरना रे और इधर पिटाई और होगी अगर नहीं दिया तो, ठीक है। तो पुरानी मूवी में क्या होता, गुंडे होते थे ऐसे कॉलर ऊपर चढ़ाई और ऐसे यहाँ मतलब वो मतलब माचिस की तीली यहाँ डाली मुंह के अंदर ऐसे, और फिर बाद में हफ्ता दे हफ्ता दे ना, वैसे ही क्या हो गई ट्रिक अपनी, ला हफ्ता रे, ला हफ्ता वरना रे, ला हफ्ता हफ्ता है ना, वरना रे और इधर पिटाई और होगी। ये आपकी क्या है, थर्ड ट्रांजिशन सीरीज की ट्रिक है, आपको याद करना है, ठीक है। आगे चलते हैं हम कहां पे, नेक्स्ट पे, कहां कौन सा आ गया अपने पास, एफ ब्लॉक के एलिमेंट्स की ट्रिक्स के ऊपर। चलें देखो क्या है ट्रिक, देखो इधर क्या है ट्रिक। ट्रिक क्या है, ट्रिक है मान लो कोई आदमी है, जब वो मर जाता है तो जिंदगी में क्या होता है, मर जब तक वो जिंदा रहता है तब तक तो उसको कोई पूछने नहीं आता है। जब वो मर जाता है तो मरने के बाद दस, दस मतलब सौ लोग रोने के लिए उसको आ जाते हैं। तो क्या होता है, ट्रिक उसी आधार पे है कि लाश पर ना दो प्रेम सम्मान, यूं गाडो तब तो दया हो और बाकी तुम तो ऐसे ही लुटाओ। मतलब क्या है, जिंदा तक जिंदा जब तक कोई आदमी जिंदा रहता है तब तक तो उसको कोई पूछता ही नहीं कि वो कैसा है, कैसे जी रहा है, कितने पैसे हैं, कैसा रह रहा है ना, कोई किसी को मतलब नहीं। जब वो मर जाएगा तो मरने के बाद क्या होगा, उसको दस लोग या सौ लोग उसको पूछने जाएंगे कि वो कैसे मरा, ठीक है। तो मतलब वही है, मोरल ऑफ द स्टोरी ये है कि अगर आपके आसपास कोई गरीब आदमी है तो उसको क्या करो, अभी से थोड़ी थोड़ा सा हेल्प करें, जिससे वो क्या करे, ग्रो कर सके। आप भी रहें, मोटिव ये बनाए अपनी लाइफ का कि आप तो खुश रहो ही रहो, जितना हो सके दूसरों की हेल्प भी करें। तो ट्रिक क्या है अपनी, लाश पर ना दो प्रेम सम्मान, यूं गाडो तब दया हो और तुम ये भी लुटाओ। देखो इधर लाश पर ना दो प्रेम सम्मान, यू गाडो तब दया हो और तुम ये भी लुटाओ। देखो इधर, ये अपनी क्या है, लेंथेनाइड सीरीज है। ये कबर्ड मतलब मर गया, उसका आदमी का मतलब डायग्राम बना रखा है। देखो क्या है, लाश पर मतलब लाश बोले तो ये ला और श बोले तो सीरियम, लेंथेनम सीरियम की बात कर रहा हूं। आगे चलूं, पर प्रोमीथियम, तो मतलब ये आपको एलिमेंट्स तो याद होंगे, आपको याद करने हैं तो मैं बात करूं, मैं डायरेक्ट बताता हूं। लाश पर, पर बोले तो ये नादो प्रेम सम्मान, यू गाडो तब दया हो, और क्या हो जाएगा, तुमसे क्या हो जाएगा, तुम, ये भी मतलब यटरबियम और लुटाओ मतलब ल्यूटीशियम की ओर मतलब क्या करता है, इंडिकेट करता है। तो ट्रिक आपको याद होगी तो आप एलिमेंट को पता चला, पता लगा लोगे कि कौन सा एलिमेंट कहां आता है। ठीक है, ये थी आपकी फोर एफ सीरीज मतलब लेंथेनाइड सीरीज। बात करता हूं किसकी, एक्टिनाइड सीरीज की। अब इसमें क्या है, क्या होता है, देखो सुनो। <clears throat> मान लो क्लास में तीन बच्चे हैं, बैठे हैं, तीन बच्चे कौन से हैं, उनमें से एक था पाकिस्तान, उसने नेपाल से पूछा, अमेरिका कमबैक सिर्फ ऐसा फरमान मैडम नो लायर। देखो फोटो, देखो फोटो समझ आएगा, फोटो। ये कोई मैडम है, ये नेपाल, ये पाकिस्तान और ये अमेरिका। मतलब ये क्या है, अमेरिका क्या है, बाहर चला गया क्लास के रूप, क्लास से, और वापस पीछे से आके चुपचाप चुपचाप आके बैठ गया। तो मैडम पूछ रही है कि क्या अमेरिका बाहर से आया था चुपके से, तो ये बोल रहे हैं कि नहीं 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 आया था। तो मैडम बोल रही है, तो मतलब मैडम क्या है, बोल रही है मैं झूठ नहीं बोलती, झूठ तुम बोलते हो। तो झूठ तुम बोलते हो तो क्या है, वही ट्रिक बन गई। ट्रिक क्या है, एक एक्टिनियम, थोरियम, पाकिस्तान, प्रोटेक्टिनियम, यूसने मतलब यूरेनियम, मतलब आप एलिमेंट्स के नाम आपको याद कर लेंगे, हम डिटेल से बाद में पढ़ लेंगे आराम से। तो मैं ट्रिक नेपाल से पूछा, पू पूछा मतलब ठीक है प्लूटोनियम है ना। उसके बाद अमेरिका अमेरिशियम कम क्या होता है, ठीक है, कम बेक सिर्फ ऐसा फरमान मैडम नो और लायर, लॉरेंशियम की ओर चलते हैं। तो ये क्या है, आपके एलिमेंट्स हैं जो आपको याद करने हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने इनके नाम तो बताया नहीं, नाम तो काम आपका, मेरा काम क्या, याद कराना। तो मतलब सिंबल से देख के आपको पता लग जाना चाहिए कि किस कौन से ब्लॉक से बिलोंग कर रहा है। तो ये थे क्या आपके न्यूमोनिक्स इंपॉर्टेंट जो मेरे को लगा, जैसे मेरे को सुइटेबल लगा कि आपको ऐसे बताना चाहिए, तो मैंने वैसे उस प्रकार से ट्रिक मतलब डायग्राम के थ्रू आपको समझाने की कोशिश करी है। तो मतलब न्यूमोनिक्स किस, किस चीज के लिए काम आएंगे, एलिमेंट्स की पोजीशन ध्यान रखने में काम आते हैं।
चलें आपके नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। नेक्स्ट टॉपिक क्या है, क्या है? एडवांटेज ऑफ periodic table. मतलब जो modern periodic table हम पढ़ रहे हैं उसके कौन-कौन से एडवांटेज हैं। पहला एडवांटेज देखें, allowing for the prediction of chemical properties. मतलब आज की जो modern periodic table पढ़ रहे हैं उस modern periodic table में क्या होता है कि अगर एक एलिमेंट की हमें प्रॉपर्टी पता चल जाती है ग्रुप की, तो हम क्या करेंगे, उसकी केमिकल प्रॉपर्टी के बारे में प्रिडिक्शन कर सकते हैं कि जैसे मान लो सोडियम के, मतलब जैसे कि लिथियम के नीचे सोडियम आ रहा है, तो लिथियम की प्रॉपर्टी अगर मुझे पता है केमिकल प्रॉपर्टी, तो मुझे सोडियम की केमिकल प्रॉपर्टी भी पता है कि वो क्या किसका रिएक्शन करेगा और कौन सा प्रोडक्ट वो बनाएगा। I think आपको पूरी बात समझ आ गई होगी, I think. तो चलें, पहला वाला टॉपिक तो ये था, मतलब देख लेते हैं, the current periodic table provide the prediction of an element chemical characteristic based on its location in the chart या टेबल के अंदर किस जगह पे है। दूसरा क्या बताना चाह रहा है, facilitating the study of chemical reaction. इससे क्या रह गई कि केमिकल रिएक्शन की फैसिलिटी हो गई कि हम कैसे जल्दी से उसको याद कर सकते हैं। तो देखो, it is simpler to analyse chemical process while understanding how various element react with one another thanks to the modern day periodic table. एक एलिमेंट किसके साथ कौन सी रिएक्शन करेगा, दूसरा एलिमेंट के साथ कौन सी रिएक्शन करेगा, तो हम केमिकल प्रॉपर्टी को उसकी लोकेशन के आधार पर क्या करते हैं, आइडेंटिफाई eazily कर सकते हैं। ठीक, तीसरा, तीसरा क्या बोलता है वो भी देखो, enhancing the understanding of chemical bonds. किसमें किस टाइप का बॉन्ड बनता है, तो केमिकल बॉन्ड कितने टाइप का होता है आपको पता होगा, कौन सा होगा पूछता हूं, कमेंट करके बताएं कितने टाइप का होगा, बाकी मैं तो बताऊंगा ही बताऊंगा। Understanding the different type of chemical bond that can confirm that can form between various element and how they affect compound characteristic it made easier by the modern periodic table. आपने modern periodic table पढ़ी होगी तो मैंने आपको डायग्राम बताया था, तो डायग्राम किस प्रकार का होता है मैं बता दूं। उसके अंदर ये modern periodic table है माना की इस प्रकार की है ऐसे, ठीक। इसमें यहां तक तो मेटल है, ये नॉन मेटल आ गए, और ये कौन सा हो गया आपके, सॉरी नो, ये नॉन मेटल है, ये क्या है मेटल है, और ये क्या हो गया मेटलोइड्स आ गई। ध्यान रहे ये चीज आपको पता है अच्छे से। तो जब भी नॉन मेटल नॉन मेटल के साथ रिएक्शन करेगा तो कौन सा बॉन्ड बनाएगा, कोवेलेंट बॉन्ड का निर्माण करता है। अगर मेटल नॉन मेटल के साथ रिएक्शन करती है मतलब बॉन्ड बनाएगा तो कौन सा बनाएगा, आयनिक बॉन्ड का निर्माण करता है। अगर मेटल मेटल के साथ रिएक्शन करेगा तो कौन सा बॉन्ड बनाएगी, मेटलिक बॉन्ड का फॉर्मेशन करती है। ध्यान रहे इस चीज को आपको याद रहना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है आपके देखो, providing a system of for organising element. मतलब एक मान लो अगर आपके पास periodic table है तो आप सिस्टमेटिक स्टडी कर सकते हो एलिमेंट्स की। क्या है देखो, it is simpler to understand and understand the Properties of the element thanks to the systematic organisation provided by modern periodic table. मतलब ये भी क्या है, एक एडवांटेज है कि हम किसी भी एलिमेंट की सिस्टमेटिक स्टडी कर सकते हैं। मान लो एस ब्लॉक की करनी है तो हम एस ब्लॉक का हमें पता है कि एलिमेंट मतलब जो periodic table है उसमें दोनों के दोनों क्या है, स्टार्टिंग के दो ग्रुप हैं, ठीक है, दोनों की प्रॉपर्टी ऑलमोस्ट सेम रहेगी। डिफरेंस क्या आएगा, ग्रुप के अंदर आएगा, जो थोड़ा सा डिफरेंस हम डिटेल से पढ़ लेते हैं बाद में। चले आगे अगला, facilitating the discovery of new element. कैसे? The modern periodic table allowing scientists to predict the properties of element they may be discovered in the future has assisted directing the discovery of new element. मतलब क्या है इसका, मतलब क्या है समझा दूं, समझ आ रहा होगा नहीं आ रहा होगा मुझे नहीं पता, बाकी मैं बताना चाह रहा हूं कि इसको इजी लैंग्वेज में समझाऊं मैं आपको कि हमें पता है, मैंने जब आपको आबो प्रिंसिपल पढ़ाया था, ठीक है, तो उस टाइम मैंने क्या बताया था आपको आबो प्रिंसिपल के अंदर, last class of atomic structure की, उसमें बताया था कि हमेशा इंक्रीजिंग ऑर्डर में क्या करते हैं हम, इलेक्ट्रॉन को फिल करते हैं। तो हमने, मैंने उसके अंदर देखा हुआ डायग्राम में, आपने अगर ढंग, ढंग से देखा उस डायग्राम को, तो मैंने क्या बताया था, वन एस, फिर उसके नीचे क्या आया था two S, three S, four S, five S, six S और सेवन एस, उसके बाद नीचे मैंने एट एस भी लिखा हुआ था। तो एट एस कब आएगा, जब आपके पास क्या है, अभी तो एट एस है ही नहीं। तो अगर मान लो 119 वाला एलिमेंट आता है या 120 वाला एलिमेंट आता है तो कहां जाएगा, वो एट एस में जाएगा। तो हम क्या हो गए, आने वाले एलिमेंट को उस आधार पे अपन जमाएंगे। तो ये क्या हो गई अपने पास, क्या आ गई, प्रिडिक्शन करने का एक जगह मिल गई कि हाँ सेवन एस के बाद क्या आएगा, एट एस आएगा। I think बात समझ आ गई आपको। चलते हैं आगे की ओर। अगला है फंडामेंटल बेसिस। फंडामेंटल क्या है कि जो modern periodic table है उसके अंदर क्या किया है, एटॉमिक नंबर के आधार पर जमा दिया एलिमेंट को, ठीक, और आइसोटोप की पोजीशन भी आराम से बता दी अच्छे से। पहले इसके बात कर लेते हैं ना। This division is based on the elements atomic number which is a more fundamental characteristic. मतलब क्या है, बहुत फंडामेंटल कैरेक्टरिस्टिक है जिससे हम क्या करेंगे, eazily उसको पढ़ सकते हैं। और क्या है, the decision to place isotope in one location is perfectly justifiable because this classification is based on atomic number rather than their atomic mass. जब मेंडलीफ की periodic table आपने पढ़ी थी उसमें एलिमेंट को एटॉमिक मास के अकॉर्डिंग जमा दिया था, जबकि इसमें क्या किया, उसको एटॉमिक नंबर के आधार पर जमा दिया गया। तो जो कि क्या है, एक मोस्ट फंडामेंटल बेसिस था एक periodic table का, और इसमें आइसोटोप की पोजीशन को भी अच्छे से क्या कर दिया, एक्सप्लेन कर दिया गया। I think पूरी बात में आ गई। ये थे इसके एडवांटेज। अब चलते हैं इसकी कमियों की ओर चलते हैं। तो कमियां क्या है, कमियां क्या है, देखो और देखो इसके और भी एडवांटेज दिए हुए हैं। एडवांटेज क्या है? It is simple to think about and recreate. इसको हम आसानी से समझ सकते हैं और क्या करते हैं, बना भी सकते हैं। किसको? modern periodic table को। और क्या है? The systematic division of the element into the four group S, P, D और F has simplified the study of the element. हम क्या करते हैं, periodic table आपने चैप्टर पढ़े होंगे इलेवेंथ क्लास के अंदर, तो इलेवेंथ क्लास के अंदर कौन कौन चैप्टर है अपने पास? एस ब्लॉक भी है और पी ब्लॉक भी है, ठीक है, बात में आ गई। लेकिन इलेवेंथ की जो एनसीईआरटी है उसमें पी ब्लॉक जो दिया हुआ है वो 13 और 14 ग्रुप तक ही दिया हुआ है, बात में आ गई। तो हम क्या करेंगे, एलिमेंट को पढ़ने के लिए एस ब्लॉक को अलग पढ़ते हैं, पी को अलग पढ़ते हैं, डी को अलग पढ़ते हैं और एफ को अलग पढ़ते हैं। तो जब हम चारों को अलग अलग पढ़ेंगे ना तो उनको स्टडी आराम से easily हो जाती है। नेक्स्ट चलते हैं आगे की ओर। Based on atomic number, several element that were mismatched on the basis of atomic mass are now justified in their position. For instance, for example, because argon has an atomic number of 18 and potassium has a number of 18, argon comes before potassium. Mendeleev साहब ने क्या किया, मास के अकॉर्डिंग जमा दिया था, तो पोटेशियम और ऑर्गन का मास कितना होता है, 39 होता है, तो दोनों क्या कर दिया, एक ही जगह रख दिया। लेकिन जब modern periodic table आई तो modern periodic table ने क्या किया, उसके जो एलिमेंट थे उसको कैसे आधार पर जमा दिया, एटॉमिक नंबर के। अब ऑर्गन पहले आती है, पोटेशियम बाद में आता है। क्लियरली पूरा बात समझ आ गई होगी। तो ये थे इसके एडवांटेज। एक और बच गया, देखो एक और, एक और कौन सा बच गया। At the base of the periodic table are the lanthanide and actinide which have distinct property from other group. इसने ये भी बता दिया कि जो लेंथेनाइड और जो एक्टिनाइड होते हैं वो बाकी सभी एलिमेंट से अलग ही प्रॉपर्टी शो करते हैं, इसलिए इसको क्या पटक दिया, नीचे नीचे ले जाके पटक दिया। मतलब नीचे से दो लाइंस बना दी, दो सेक्शन बना दिए, जिनको क्या बोल दिया इसने, एफ ब्लॉक बोल दिया। ये भी क्या है, बहुत बड़ी क्या सोच थी किसकी, मोजले साहब की। चलें आगे की ओर, अब चलते हैं कमियां के ऊपर। देखो कमियां मैंने कल भी बताया था लास्ट वाले क्लास के अंदर कि कमियां सब में होती हैं, मेरे में भी हैं, आप में भी होगी, ठीक। चले पढ़ते हैं। तो ऐसे ही क्या है, modern periodic table में कुछ कमियां रही। पहली पोजीशन, पहला क्या है, बीइंग कॉम्प्लेक्स। देखो कितने एलिमेंट हो गए आज, 118 एलिमेंट हो गए। अब इतने एलिमेंटों की प्रॉपर्टीज याद करना और नाम याद करना बहुत बड़ी भारी बात है। तो मतलब पहली बात तो क्या है, बहुत ज्यादा जटिल है, बहुत कॉम्प्लेक्स हो गया। कॉम्प्लेक्स कैसे हो गई, देखो आगे समझते हैं इसके अंदर। Some student may find the challenging to compare, comprehend the current periodic table, especially if they are unsimilar with chemistry.
अगर मान लो आपको पता है दसवीं तक Chemistry, मतलब Chemistry का कुछ पार्ट आता है, periodic table दसवीं क्लास में भी है, तो अगर मान लो ग्यारहवीं में उसके आर्ट्स आती है, बारहवीं पढ़ लेता है, बारहवीं के बाद मान लो वो बीए कर लेता है, मान लो कोई कंपटीशन exam देता है, तो साइंस तो सब जगह आएगी। तो जब साइंस सब जगह आएगी तो उस आर्ट्स वाले बंदे को periodic table याद करने में पसीने आ जाते हैं। तो जब पसीने उसको आ जाएँगे तो क्या करोगे, उसके लिए क्या हो गई, जटिल हो गई, याद कैसे ही करूँ, परेशान हो गया मैं तो याद करते करते। तो ये इसकी क्या है, पहला ड्रॉबैक। दूसरा ड्रॉबैक क्या है, देखो, बीइंग सब्जेक्ट टू चेंज। देखो कैसे subject to change, new element are frequently found, मतलब लगातार न्यू एलिमेंट की खोज होती जा रही है। अभी भी मैंने बताया था लास्ट वाले क्लास के अंदर कि साइंटिस्ट रशिया गए थे दो एलिमेंट ढूँढने, कौन कौन सा, 119 और 120, लेकिन उनको मिला ही नहीं। नहीं तो अब आज जो हम पढ़ रहे थे 120 पढ़ रहे होते। तो क्या हो गया, and added to the periodic table which is a subject of study that is continuously changing. मतलब क्या है, लगातार चेंज होता जा रहा है, एलिमेंट्स बढ़ते जा रहे हैं और क्या हो रहा है, माइंड भी चेंज हो रहा है। Students may find it challenging to stay current on advancements as a result. मतलब क्या है, मान लो सपोज करो कोई एक नाम, मान लो भविष्य के अंदर कोई एक ऐसा एलिमेंट मिल जाए जो मान लो कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में आ जाए, सब कुछ पॉसिबल है दुनिया के अंदर, कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है। तो अगर मान लो तो पूरी periodic table ही चेंज हो गई, ऐसा अगर कुछ हो जाता है तो सारी की सारी क्या हो गई, सिस्टम ही चेंज हो जाएगा periodic table का। तो मतलब चैलेंजिंग बढ़ता जा रहा है। आगे क्या है, लेकिन रियल वर्ल्ड एप्लीकेशंस। देखिए द करंट periodic table, मतलब modern periodic table is a useful tool for understanding chemical principles, also it may not necessary have real world applications. मतलब समझने में तो इजी है, लेकिन क्या वास्तव में भी क्या इस प्रकार से ही वो होता होगा, हमें नहीं पता। ठीक है, रियल वर्ल्ड में इसका कोई हमें पता नहीं चलता कि कुछ क्या हो सकता है, मन नहीं मानता, तो ड्रॉबैक इसका भी ड्रॉबैक। आगे बीइंग सब्जेक्ट टू इंटरप्रिटेशन, मतलब also the created on scientist scientific theories and concept, the modern periodic table is on open to interpretation and controversy. मतलब जो ये modern periodic table है, आज भी इसमें बहुत सारी कमियाँ हैं कि इसने एफ ब्लॉक को नीचे नीचे क्यों डाल दिया, ठीक है, बात में आ रही है, एफ ब्लॉक कहाँ आना चाहिए, इनर, इनको क्या बोलते हैं, इनर ट्रांजिशन एलिमेंट बोलते हैं। लेंथेनम एलिमेंट जो डी ब्लॉक का है थर्ड ट्रांजिशन सीरीज का, और फोर्थ ट्रांजिशन सीरीज का जो एक्टिनियम है उसके बाद क्या है, इनको जगह दी गई है, उनके बाद में ही हम इनको पढ़ रहे हैं। तो बहुत सारे बहुत सारे साइंटिस्ट क्या करते हैं, इसमें क्या करते हैं, सवाल उठा रहे हैं कि ऐसा ही उसकी जगह क्यों रखा, अलग से ग्रुप क्यों बनाया, जब अलग से ग्रुप बना दिया तो उसको वहाँ क्यों जगह दी, अलग से जगह क्यों नहीं दी, मतलब एटॉमिक नंबर क्यों नहीं दिया। तो वो चीजें अलग अलग। चलते हैं आगे की ओर।
पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन, ये तो पहले मैंने बता दिया, मेंडलीव ने भी नहीं समझाया था। मेंडलीव ने क्या किया कि हाइड्रोजन जो है वो सबके साथ रिएक्शन करता है, जो सबके साथ रिएक्शन करेगा तो क्या हो गया, क्या हो गया कि इसकी पोजीशन डिफाइन नहीं की। तो वैसे ही modern periodic table में भी सेम कंडीशन ये रही, क्योंकि हाइड्रोजन जो है वो सबके साथ रिएक्शन करता है, वो, मतलब ऑक्सीजन से रिएक्शन करेगा, हाइड्रोजन से, मतलब खुद हाइड्रोजन तो ही रिएक्शन करेगा ना, तो सबके साथ रिएक्शन कर लेता है, हाइड्रेट का फॉर्मेशन कर लेता है। तो इस वजह से क्या हो जाएगा, इसकी पोजीशन आज तक भी डिफाइन नहीं की गई है, तो ये भी क्या है, एक ड्रॉबैक है। और आगे चलते हैं, no separation of metal and non metal. आज जो हम पढ़ते हैं मेटल और नॉन मेटल, उनका सेपरेशन भी इसने नहीं किया, क्योंकि metal and non metal are both are present in the same period, दोनों सेम पीरियड में प्रेजेंट है, या सेम ग्रुप में भी प्रेजेंट, सेम ग्रुप में तो कहां से आ गया, हम मेटल नहीं, सेम पीरियड आएगा ना, पीरियड आएगा यहाँ पे, सेम पीरियड, दोनों सेम पीरियड में प्रेजेंट है, तो इसको भी एक्सप्लेन इसने नहीं किया। तो ये था आपके क्या advantage of modern periodic table, और क्या था इसके ड्रॉबैक्स, कुछ कमियां भी थी, ठीक है। तो मतलब लेंथेनाइड की पोजीशन इसने डिफाइन नहीं की, हाइड्रोजन की पोजीशन इसने डिफाइन नहीं करी, जो थ्योरी थी उस थ्योरी पे क्या है, जो न्यू एलिमेंट आ गए उसके लिए क्या था स्टडी करना बहुत बच्चों के लिए कॉम्प्लेक्स रह गया। ऐसे बहुत सारे क्या है ड्रॉबैक्स इसके अंदर अवेलेबल है, ठीक है। चलते हैं आगे की ओर। इसमें बहुत सारी और मैं अपने हिसाब से वो बोलना चाहूँ कि मतलब आइसोटोप की लोकेशन नहीं दी, मतलब अपने इसने बता दिया हाइड्रोजन की लोकेशन होती है, हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप होते हैं, लेकिन उसको periodic table में दिखाया नहीं गया। कार्बन के आइसोटोप्स होते हैं C six twelve, C six thirteen, C six fourteen, तो उसको भी इसमें डिस्क्लेयर मतलब डिटेल से एक्सप्लेन नहीं किया गया, मतलब ये भी उसकी क्या है ड्रॉबैक्स मानते हैं। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक। नेक्स्ट टॉपिक क्या है, अबाउट नोमेनक्लेचर। नोमेनक्लेचर का अप टू हंड्रेड एलिमेंट का। देखो क्या है nomenclature, confusion resulted from several element in the periodic table with atomic numbers more than hundred having, having dual symbol and names. आज तक हम जो पढ़ते हैं, देखो ये क्वेश्चन ये क्या कर रहा है, माथा खुजा रहा है ऐसे ना, और सोच रहा है कि क्या करूं, कितने एलिमेंट याद करूं मैं। तो ये एलिमेंट याद करने की समस्या, समस्या को दूर करने के लिए आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर एक मेथड आया, जिसने क्या किया कि अब आने सौ से ऊपर जितने भी एलिमेंट खोजे जाएंगे उनका हम नाम नहीं दे सकेंगे। मान लो नाइट्रोजन को नाइट्रोजन बोलते हैं, ऑक्सीजन बोलते हैं, सल्फर बोलते हैं, ठीक है, स्कैंडियम बोलते हैं, टाइटेनियम बोलते हैं, तो ये नाम को याद रखना बहुत टेंशन वाली बात है। तो इसलिए क्या कहते हैं, सिंपल मेथड दिया गया आईयूपीएसी थ्रू। क्या है देखो, in order to resolve this issue and provide a clear nomenclature system, the IUPAC decided to form a commission on inorganic chemistry nomenclature. Organic nomenclature तो हम पढ़ते हैं आईयूपीएसी, लेकिन ये क्या है, इनऑर्गेनिक नोमेनक्लेचर दिया। क्या दिया देखो, the IUPAC accept two letter symbol, ध्यान रहे two letter symbol for element with atomic number greater than hundred. मतलब टू लेटर सिस्टम थोड़ी होता है, क्या लिखा, थ्री लेटर सिस्टम, मतलब सबके हम तीन क्या लेंगे, सिंबल देंगे, तीन लेटर होंगे सिंबल के अंदर। द आईयूपीएसी रिकमेंडेड यूजिंग क्या होता है, Three letter symbol for elements with an atomic number of 100 or higher because two letter symbol tend to duplicate for elements with atomic number below 104। मतलब क्या है, 104 से कम, मतलब शॉर्ट में बता दूं क्या बोलता है कि 104 एलिमेंट जो है उससे पहले पहले तो हम क्या करेंगे, टू लेटर सिस्टम यूज करते हैं, उसके बाद हम किसका यूज करेंगे, थ्री लेटर सिंबल का हम यूज करेंगे। ध्यान रहे इतना सा मैटर है, फालतू ज्यादा नहीं पढ़े है ना, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना। मतलब क्या है इसका, मतलब क्या है सारी की सारी लाइंस का कि 100 के बाद में आने वाले एलिमेंट्स की का नोमेनक्लेचर को इजी करने के लिए आईयूपीएसी ने क्या किया कि 103 एलिमेंट तक तो टू लेटर सिस्टम रहेगा, उसके बाद क्या रहेगा, थ्री लेटर सिस्टम, मतलब सिंबल हम कर देंगे सब। क्या कैसे करेंगे देखो, मान लो प्रोसेस ऑफ नोमेनक्लेचर कैसी प्रोसेस होगी, हमें क्या करना पड़ेगा, तो पढ़ना क्या है देखो, the IUPAC suggest methodological naming of the elements and remove the elements confusing name system. मतलब आईयूपीएसी ने यह बोला कि सबके एलिमेंट का नाम सिस्टम हटा दो, सबका सिंबल लगाएंगे हम। सिंबल लगाएंगे कैसे करेंगे यार, देखो क्या बोलता है, shorter version of the element names, मतलब सभी एलिमेंट का हम शॉर्टर वर्जन निकाल देंगे। कैसे निकालेंगे देखो, there should be a direct और indirect relationship between the atomic number and the element. जो क्या करेगा आपस में एक दूसरे को क्या करेगा, रिलेशनशिप होगा किसमें, एटॉमिक नंबर में और एलिमेंट के अंदर। आगे देखें, whether the element in metallic, non-metallic or has an atomic number more than 100, its name must conclude with the suffix as am. मतलब क्या है, जब भी हम आईयूपीएसी नेम लिखेंगे तो उसके लिए लास्ट में क्या करेंगे, हम सफिक्स लगाएंगे आईयूएम का। देखो कैसे, non nomenclature of element above 100, ठीक है, कैसे, मान लो अगर 102 की बात कर रहा हूं, 102 की बात कर रहा हूं, जीरो होता है, जीरो क्या बोलेंगे हम, नील बोलते हैं। सिंबल क्या लिखेंगे हम, एन। क्या बोलेंगे हम, एन। सिंबल याद नहीं करना है हमें, क्या करना है, याद करना है ये वर्ड वर्ड है ना। वन का क्या है, अन, यू एन एन। टू को क्या बोलेंगे, बाई। तीन को क्या बोलेंगे, ट्राई। चार को क्या बोलेंगे, क्वाड। पांच को क्या बोलेंगे, पेंट। वैसे ही सिक्स को हेक्स, सेवन को सेप्ट, एट को ऑक्ट और नौ को इन बोलते हैं। ध्यान रहे ये चीज तो आपको याद होनी चाहिए कि जीरो क्या बोलेंगे, नील, वन को क्या बोलेंगे, अन, टू को क्या बोलेंगे, बाई, थ्री को ट्राई, चार को क्या बोलेंगे, क्वाड, फाइव को क्या बोलेंगे, पेंट, सिक्स को हेक्स, सेवन को सेप्ट, एट को ऑक्ट और नाइन को इन, ई डबल एन। देखो कैसे, after written name digit then use suffix IUM, हमें आईयूएम का यूज करना है। सपोज एक एग्जांपल में लिख के दिखा दूं, माना एग्जांपल लिया मैंने मुझे लिखना है 104 एल, जो एलिमेंट आ रहा है उसका नाम लिखना है। तो देखो क्या लिखना है हमें, अन, वन को क्या लिखेंगे अन, इसको क्या लिखेंगे हम नील, चारों के लिखेंगे क्वाड, और क्या लगा देना लास्ट में आई यू एम लगा देना है। तो फुल नेम क्या हो गया इसका, अन, दो ही नाम लिखना था ना, अन नील क्वाडियम, अन नील क्वाडियम इसका नाम हो गया। मान लो मुझे लिखना है वन वन ट्वेल्व का नाम लिखना है तो क्या हो जाएगा, अन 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 बाइयम, इसका आईपीएस नेम क्या हो गया, अन अन बाइयम हो गया। यू एन बी लिखेंगे, यू यू बी लिखेंगे, क्या लिखेंगे इसको शॉर्ट में अपन, यू यू और बी, अन अन बाइयम बोलते हैं। देखो ये लिखा यू यू और बी भी आ जाएगा। ये सिंबल हम उसको क्या करेंगे, रिप्रेजेंट करते हैं। तो ध्यान रहे ये तो फुल नेम और ये क्या हो गया इसका सिंबल। चलिए आगे बढ़ते हैं। IUPAC name of element from 101 से लेकर 108 तक, 108 तक नहीं है, 118 तक है, ठीक है। आज तक यही मिले हैं तो यही ढूंढिए तो बात करूंगा। देखो कैसे एटॉमिक नंबर जिसका 101 है इसका नाम क्या है, देखो क्या बोला, वन को क्या बोला अन, U N N, U N sorry U N, zero क्या बोला नील, एक को क्या बोला अन, अन नील अनियम, क्या बोला अपन ने, अन नील अनियम, तो सिंबल क्या हो गया यू एन यू. दूसरा हो गया 102 अन नील बाइयम, अभी बताया मैंने अन नील N I L B I U है ना, अन नील बाइयम यू एन बी. देखो इधर 103 क्या बोलेंगे, अन नील ट्राइयम, इसको क्या बोलेंगे अन नील क्वाडियम, इसको अन नील पेंटियम 105 को, 106 क्या बोलेंगे अन नील हेक्सियम, 107 क्या बोलेंगे अन नील सेप्टियम। देखो लिख रहा है सिंबल यू एन को यू, एन को एन, एस को एस, यू एन एस, ठीक। चले आगे की ओर चलते हैं और देखो आगे 108 अन्न नील ओक्टियम, 109 अन्न नील इनियम, ये लिख रहा है देखो सिंबल आपको याद रह जाएगा ना। आगे 110 को क्या बोलेंगे अन्न नील नीलियम, सॉरी अन्य अन्न नीलियम। 111 को क्या बोलेंगे अन्य अन्य अन्यम, अन्य अन्य अन्यम, देखो दिख रहा है आपको। चले आगे 112 को क्या बोलेंगे अन्य अन्य बाइयम, 113 को अन्य अन्य ट्राइयम, एक 114 को अन्य अन्य क्वाडियम, टेट्रा नहीं लिखना क्वाडियम, 115 को अन्य अन्य पेंटियम, वन वन सिक्स को अन अन हेक्सियम, वन वन सेवन को अन अन सेप्टियम, देखो सेप्टियम, और वन वन एट को अन अन ओक्टियम। ये क्या थे? आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर थे, जो कि आपको याद करने हैं, ठीक है। क्योंकि अगर ये आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर नहीं आया ना तो फिर क्या मतलब है, क्या करना है। लास्ट वाली जो सिंबल मैंने स्लाइड बताई थी, कौन सी वाली, ये वाली। अगर आपको ये चीज याद है, जीरो को नील बोलते हैं, ध्यान रहे, वन को अन बोलते हैं, टू को बाई बोलेंगे, थ्री को ट्राई बोलेंगे, फोर को क्वाड बोलेंगे, फाइव को पेंट बोलेंगे, सिक्स को हेक्स बोलेंगे, सेवन को सेप्ट बोलेंगे, एट को ओक्ट बोलेंगे, नाइन को इन बोलेंगे। अगर ये याद है तो तीनों के डिजिट के नाम लिख के पीछे आई यू एम लिख देना है, आपका आंसर कभी गलत नहीं होगा। और सिंबल का तीनों का फर्स्ट वर्ड आपको लिख देना है। ये थी आज की अपनी क्लास, क्योंकि इसमें हमने क्या पढ़ा आज, आज पढ़ा हमने पहली चीज पढ़ी न्यूमोनिक्स। न्यूमोनिक्स किस लिए होते हैं? ताकि आपको शॉर्ट तरीके से एलिमेंट की पोजीशन पता चल जाएगी, कौन सा एलिमेंट किस ब्लॉक से बिलोंग कर रहा है या कौन से ग्रुप में आ रहा है, कौन से पीरियड में आ रहा है, ठीक है, बात में आगे चीज। दूसरा पढ़ा हमने एडवांटेज और drawback of modern periodic table. तीसरा हमने क्या पढ़ा, आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर पढ़ा, किसका, मतलब हंड्रेड से ऊपर आने वाले एलिमेंट का आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर हमने पढ़ा और उसका सिंबल के बारे में पढ़ा। आई थिंक आपको पूरी क्लास अच्छे समझ में आ गई होगी। तो इसी आशा के साथ मैं क्लास खत्म करूंगा, क्योंकि नेक्स्ट क्लास में हम जो बात करेंगे वो किसकी बात करेंगे, इसके आगे आने वाले टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे। तो हमारे साथ ऐसे ही जुड़े रहें ताकि आपका बेस अच्छे से क्लियर हो जाए। ओके, मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। Thank you.